नमस्ते बच्चों, आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग converting mixed fraction to improper fraction के बारे में देखेंगे। Fractions रिलेटेड और अगर वीडियो आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा कर के वहाँ पर लिंक दी हुई है, जहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर स्क्रीन में देख सकते हैं कि a mixed number can be converted to an improper fraction in 3 steps। तो 3 स्टेप्स में हम लोग देखेंगे कि किसी मिक्स्ड नंबर या mixed fraction को किस तरीके से improper fraction में कन्वर्ट किया जाता है। तो फर्स्ट यहाँ पर दिया गया है, first number, multiply the whole number part by the fractions denominator, यानी कि जो fraction का डिनोमिनेटर होता है उसको होल नंबर में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो fraction का डिनोमिनेटर पहले तो हम एक mixed fraction देख लेते हैं, जैसे 3 1/4, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो डिनोमिनेटर पार्ट है 4, इसको हमें मल्टीप्लाई करना है होल नंबर में, ठीक है। तो होल नंबर क्या है यहाँ पर 3 है, ठीक है। इसमें क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं 4 multiply by 3 equal to 12। Okay, next step है add that to the numerator, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना है, 12 को ऐड कर देना है न्यूमरेटर पार्ट में, ठीक है। तो न्यूमरेटर पार्ट कितना है, 1 है। तो यहाँ पर हमारे पास हो जाएगा 12 प्लस 1 इक्वल टू 13, ठीक है। तो ये 13 आ गया हमारे पास। नेक्स्ट स्टेप क्या है, then write the result on top of the denominator, ठीक है। जैसे हमारे पास था 3 1/4, ठीक है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट स्टेप था, फर्स्ट स्टेप क्या था कि हमें डिनोमिनेटर को होल नंबर से क्या करना था, मल्टीप्लाई करना था, ठीक है। तो यहाँ पर अगर जैसे ही हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 4 मल्टीप्लाई बाई 3 इक्वल टू 12, ठीक है। फिर हमें जो सेकंड स्टेप था, सेकंड स्टेप ये है कि हमें न्यूमरेटर को ऐड करना है इसमें, ये जो रिजल्ट आया इसमें हमें क्या करना है, ऐड करना है। तो ये हमारे पास हो जाएगा 13, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास आ गया 13। अब थर्ड स्टेप हमारे पास क्या था कि ये जो रिजल्ट आया ऐड करने के बाद, इसको हमें क्या करना है कि टॉप में लिख देना है डिनोमिनेटर के, ठीक है। तो जैसे ही हम इसको लिखेंगे तो क्या मिलेगा हमारे पास, 13 डिवाइड बाई 4, ओके। तो ये जो हमारे पास आया 13 डिवाइड बाई 4, ठीक है।
यहाँ पर देख सकते हैं कि 3 1/4 इक्वल टू आया हमारे पास 13 डिवाइड बाई 4, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो हमारे पास है ये हमारे पास एक mixed fraction है और यहाँ पर ये जो है हमारे पास improper fraction है। improper fraction में क्या होता है, न्यूमरेटर पार्ट है यानी कि 13, ये ग्रेटर देन है डिनोमिनेटर पार्ट यानी कि 4 से, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारा improper fraction में चेंज हो गया, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि 3 1/4, ठीक है। अब इसको हमने 4 को मल्टीप्लाई कराया 3 से और उसके बाद 1 को क्या कर दिया, ऐड कर दिया। तो ऐड करने के बाद हमारे पास आया था 13/4, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक क्वेश्चन ये उठता है कि हम इसको 4 को 3 से ही क्यों मल्टीप्लाई करा रहे हैं और उसके बाद 1 को क्यों ऐड कर रहे हैं। तो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो हमारे पास mixed fraction होता है, ठीक है, यानी 3 1/4, ठीक है, ये जो mixed fraction होता है ये इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, यानी कि mixed fraction में क्या होता है कि होल पार्ट प्लस और उसके बाद एक fraction, ठीक है, तो यानी कि 1/4, ठीक है, इस तरीके से, यानी किसी भी mixed fraction को हम इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब अगर इस पार्ट को हम लोग सॉल्व करेंगे, इसको अगर सॉल्व करेंगे तो हमें यही सारा प्रोसेस करना पड़ेगा। यहाँ पर एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमें करना क्या है कि 3 को 4 से मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई बाई 4 और प्लस 2 कर देना है, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, डिवाइड में 3 लिखेंगे तो 3 4 जा 12 और प्लस 2, ठीक है, तो यहाँ पर मिलेगा 3, ठीक है। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा हमारे पास, 14 डिवाइड बाई 3, ओके। तो इस तरीके से हम किसी भी mixed fraction को हम लोग एक improper fraction में चेंज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। So thank you for watching and have a nice day.